Hello guys, welcome to our channel maths concept academy. मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ ही साथ केवीएस के अपडेट लेके आता हूँ। तो मैं ये वीडियो बनाना चाह रहा हूँ जो ट्रांसफ़र के लिए इंतजार कर रहे हैं, जो भी केवीएस एम्प्लॉय हैं उनके बारे में, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो मैं एक एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ अपना, ठीक है ना। जब हम ट्रांसफ़र प्रोसेस का इंतज़ार कर रहे थे तो हमारे मन की स्थिति क्या थी और हमारा क्या था, ठीक है ना। देखो, सबसे पहले तो ये 2017-18 वाले के पास ये था, 18 वाले में तो ये क्लियरली था कि 10 साल तक वो अपने रीजन से बाहर नहीं निकल सकते। मतलब हम एर्नाकुलम रीजन में थे तो 10 साल तक वहीं रह सकते हैं, उसके बाद एलिजिबल थे बाहर निकलने के लिए। पहली बात, पहली बात ये। दूसरी बात, ये 2017 वाले के लिए नहीं था, 2018 वाली रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन वालों के लिए था। लेकिन केवीएस में बहुत चीजें अनक्लियर है और जो जैसे चाहे वैसे बता सकता है। तो यही बात 2017 वालों के लिए भी सब लोग कह रहे थे, ठीक है ना। अब सुनना हुआ क्या, तो मैंने तो एक बार को उम्मीद छोड़ दी थी कि अब हम यहाँ से बाहर निकलेंगे। 10 साल बाद मेरा अपने घर या अपने इलाके में जा पाना कोई वर्थ ही नहीं था, क्योंकि 10 साल में मेरी आइडेंटिटी वहाँ पे ज़ीरो हो जाएगी और यहाँ पे मेरी नई आइडेंटिटी इतनी बन नहीं पाएगी जितनी बन सकती है, बननी चाहिए थी, ठीक है ना। तो मैंने तो उम्मीद छोड़ दी थी। लेकिन फिर केवीएस एम्प्लॉय से सजेशन मांगा कि ट्रांसफ़र पॉलिसी में क्या-क्या चेंजेस होने चाहिए। सबने लिख के भेजा, हमने भी भेजा लिख के। अब हुआ क्या, उसके तुरंत बाद ट्रांसफ़र फॉर्म निकल गए। अब देखो एक्साइटमेंट इतने पीक पे चलती है ना, ट्रांसफ़र फॉर्म निकले, फिर हमने भरे। अब इसके बाद जब तक लिस्ट आई नहीं ट्रांसफ़र की, हर एक दिन हर एक दिन काटना कितना प, प, मुश्किल हो जाता है या कितना एक्साइटमेंट वाला हो जाता है, ये मैं कंप्लीटली समझ सकता हूँ। आपको हैरानी होगी, हम लोगों ने अपने सिलेंडर जो यूज़ कर रहे थे, एक खाली था एक भरा था, हम उसे भी बहुत प्रिसाइजली चला रहे थे कि यार ये सिलेंडर, मतलब जो भी चीज़ नहीं ले जाई जा सकती थी वहाँ वापस करनी थी या फिर वहीं छोड़ के आनी थी, उसको हम बहुत एफिशिएंटली यूज़ कर रहे थे। आटा भी मंगा रहे थे। लास्ट के टाइम तो जब ऐसा हो रहा था ना कि लिस्ट आ जाएगी, कल आएगी वगैरह वगैरह, ये सब चल रहा था, आटे के पैकेट भी हम एक एक किलो वाले ही लेके आते थे। हमने कहा खुला हुआ आटा यहाँ, मतलब बात आटे की नहीं है, बात एक माइंडसेट का बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो मैं आपकी दुविधा बहुत अच्छे से समझ सकता हूँ और इतने अच्छे से कि मैं फील कर सकता हूँ कि आप क्या फील कर रहे होंगे, ठीक है। लेकिन अब बात आती है मुद्दे पे। अब मुद्दा सबसे बड़ा यही है, सुनने की कोशिश करना। केवीएस में वो प्रिंसिपल के ट्रांसफर, आप इमेजिन करना मैं क्या कह रहा हूं। मैंने डे वन में ही कहा था केवीएस में पता क्या है, सबसे बड़ी सच्चाई बताता हूं, आप चाहे कहीं बैठे हो आप एग्री करोगे, मानो या ना मानो, किसी भी सिस्टम में जब कुछ लोगों के लिए रूल अलग होते हैं, कुछ के लिए अलग होते हैं, मतलब रूल क्या अलग है बताऊंगा, तो सिस्टम में फिर यूनिफॉर्मिटी नहीं आती। यूनिफॉर्मिटी का क्या मतलब है सुनने की कोशिश करना। मैं दिल्ली में बैठा हूं अपने होम टाउन में, मुझे फर्क ही नहीं पड़ता ट्रांसफर आते ना आते, और मैं तो चाह रहा हूं कि ट्रांसफर ना आए, कोई मुझे डिस्प्लेस ना कर दे, किसी के पॉइंट मेरे से ज्यादा हो मुझे हटा दे। समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? यही एक वजह है जिसकी, जैसे सीजीएचएस फैसिलिटी का ले लो, मेट्रो सिटीज में दिल्ली, चेन्नई, इन सब में सीजीएचएस फैसिलिटी है केवीएस में, बाकी रीजन में नहीं है। जहां हम हैं देहरादून रीजन, वहां नहीं है सीजीएचएस फैसिलिटी। तो आप अब वो जो जिनको मिल रही है वो आवाज क्यों उठाएंगे? समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? ये सारे फ्लॉज हैं और ये सारे फ्लॉज जब ही दूर होते हैं जब सिस्टम पूरा यूनाइट हो जाता है। मैं सिस्टम को ब्लेम नहीं कर रहा, मैं कमी बता रहा हूं। मैं कौन होता हूं ब्लेम करने वाला, या आप कौन होते हो ब्लेम करने वाले, देखने वाले? अब सुनना मैं क्या बता रहा हूं। प्रिंसिपल के फॉर्म कब की भरे जा चुके थे, उनके ट्रांसफर कब की हो जाने चाहिए थे, फिर भी केवीएस ने उन्हें अप्रैल के बाद, अप्रैल के बाद कहा था आफ्टर बोर्ड एग्जाम सारे प्रिंसिपल के ट्रांसफर लेटर अलॉट कर दिए जाएंगे, कहा था। पीडी मतलब नोटिफिकेशन रिलीज करके कहा था। अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त चल रही है, वो तक तो उन्होंने करे नहीं। समझ आ रहा है? आपके फॉर्म अभी निकलने हैं, फिर प्रोसेस आनी है। अब ये कब होगा मुझे जैसे ही पता चलेगा। वैसे उम्मीद तो पूरी थी कि उन्होंने 10 अगस्त तक ये मांगा था, सॉरी 10 जुलाई तक ये मांगा था, जो भी टीचर जितने यहाँ पढ़े हैं, ठीक है ना, उनका रिकॉर्ड, तो हमें उम्मीद थी कि जुलाई में आ जाएगा। अब रहा अगस्त, अब 15 अगस्त तक तो कुछ नहीं होता, ठीक है ना, उसके बाद उम्मीद है कि आ जाए, ठीक है ना। मेरे को पूरे श्योर है कि अगस्त 15 से 30 के बीच में आपको ट्रांसफर के फॉर्म देखने को मिलेंगे। समझ आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ? अब ये मैं नहीं कर रहा ना, अब कई लोग आप सब में से बहुत पता नहीं इतनी इमेच्योर बातें कैसे कर जाते हो कि सर आप कह रहे हो, आप आगे डिले कर रहे हो। अरे मैं डिले थोड़ा ना कर रहा हूँ, मेरे पास साइनिंग अथॉरिटी होती मैं आज ही ट्रांसफर देता, कहता सब अपने घर जाओ, घर से पढ़ाओ। समझ आ रहा है? मेरे हाथ में नहीं है, ठीक है ना। तो ये सब चीजें मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आप कर क्या सकते हो, अब मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। आप जहां भी हो, देखो पढ़ा तो रही हो, स्कूल भी जा ही रहे हो, आप जिस जगह हो ना, हो सकता है वो जगह अच्छी हो, हो सकता है बुरी हो, लेकिन हर जगह में कुछ ना कुछ अच्छा जरूर होता है। आप उस जगह को इंजॉय कर लो, मतलब जब भी छुट्टी हो घूमो वहां पे, क्योंकि एक बार आप वहां से निकल के अपने घर पहुंच गए ना, मुझे लगता है जिंदगी में वहां तो कभी जाओगे। अब मुझे नहीं लगता कि केरल में, लेकिन सोचा तो है मैंने एक बार घूमने जाना है, सारे अपने बच्चों को लेके, सारे बच्चे कह रहा हूँ, अपने बच्चों को लेके, वाइफ को लेके केरल जाना है, ठीक है ना।
केरल घूमने जाना है, ठीक है। ऐसी मैं भी चाहता हूं कि आप जहां वहां घूम लो, क्योंकि इसके अलावा कर ही क्या सकते हो, ठीक है ना। और रही बात, आप एक काम और कर सकते हो अगर आप केवीएस एम्प्लॉय हो तो, ए आई के वी टी, आप जो भी एसोसिएशन से कनेक्टेड हो, हर कोई किसी न किसी एसोसिएशन से कनेक्टेड है, वहां पे ये बात आगे पहुंचाओ कि ट्रांसफर प्रोसेस स्टार्ट करे, इनिशिएट करे। हालांकि मुझे तो इंटरनली सब कुछ पता है, मैंने कहा ना किसी को धूप मिल रही है किसी को छाया, तो छाया मिलने वाला क्यों कंप्लेंट करेगा कि मुझे धूप मिल रही है, सारी वजह ये है। लेकिन आप पॉजिटिवली रहें, 15 अगस्त से 30 अगस्त, मतलब जो सेकेंड हाफ है अगस्त का, उसमें आपको ट्रांसफर फॉर्म मिल जाएंगे, ठीक है ना। आपको एक और बात भी बताया तो थोड़ी वीडियो बड़ी जाएगी, सुनना। आप पता नहीं जब ये ट्रांसफर प्रोसेस जनवरी जनवरी फरवरी की वीडियो है इस साल की, मैंने पहले ही कह दिया था दिसंबर की मान लो 2021 की, कि जनवरी फरवरी में ट्रांसफर फॉर्म नहीं आएंगे 2022 वाले। आपको यकीन नहीं था, लोगों ने तो गालियां लिखी थी केवीएस एम्प्लॉयज ने, और ये भी लिखा था आके रहेगी तुझे दिखाएंगे ये है वो है। अब मैंने वो किस सेंस में कहा था मैं बताने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अभी वाले ट्रांसफर प्रोसेस जो 2021 वाले थे वो तो सितंबर अक्टूबर में सेटल हुए हैं, और आपको पता है ट्रांसफर प्रोसेस कराने का मतलब है फाइनेंशियल अरेंजमेंट, फाइनेंशियल खर्चा होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, जो टीए लगेगा, डीए लगेगा, दुनिया भर की चीजें लगेगी, वो सर, वो जो उस ऑर्गेनाइजेशन को प्रोवाइड करनी पड़ती है। तो उसे ट्रांसफर अलॉट करने से कुछ दिक्कत नहीं है, जो वो पैसा, पैसा ही तो सारा खेल है। तो मैंने इसीलिए कहा था जनवरी फरवरी 2022 में नहीं आएगा इतनी जल्दी, लेकिन सबने कहा था आएगा आएगा, और देखो नहीं आया। अब अगस्त चल रहा है, अब मेरे को ऐसा लग रहा है ना ये 2021 वाला साइकिल रिपीट ना कर दे। 2021 में जो पैटर्न था ना, एग्जैक्टली वही पैटर्न चलाने की कोशिश करेंगे 2022 वाले ट्रांसफर में, क्योंकि एक साल का तो गैप होना चाहिए ना। समझ आ रहा मैं क्या कह रहा हूँ? तो आपका मैं बता देता हूँ, अगर वही पैटर्न चलेगा आपका सितंबर अक्टूबर में ट्रांसफर लिस्ट आ जाएगा और आप लोग जहां जाना चाहते हो वहां चले जाओगे, ठीक है ना। I hope थोड़ी सी वीडियो बड़ी हो गई, लेकिन मैंने अपनी पूरी फीलिंग शेयर करने की कोशिश की और एक सच्ची बात बता रहा हूँ, ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत खूबसूरत है। पता है क्यों? क्योंकि जब आप किसी दूसरी जगह, जैसे हम जब केरल में थे, आप यकीन नहीं मानोगे मुझे हर दिन केरल मिस होता है। <laughs> मैंने इतनी फ्लाइट ट्रेवल करा कि मैं जिंदगी में इतनी ट्रेवल मैंने रेल में नहीं करा होगा कभी। अब करूंगा नहीं, पैसे होते हुए भी नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे जाना ही नहीं है। उस समय मजबूरी थी, जब केरल में बाढ़ आई थी तब निकले हम वहां से। आपको यकीन नहीं होगा, केरल में बाढ़ आई तो केरल के एयरपोर्ट बंद हो गए, तमिलनाडु या चेन्नई का एयरपोर्ट खुला हुआ था। हम केरल से तमिलनाडु चेन्नई, पता है कितने, तमिलनाडु या चेन्नई मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, पता है कितने घंटे में पहुंचे? 26 घंटे में ट्रेन से पहुंचे।
ऐसे। और जब स्कूल से निकले थे तो हमारे कमर तक पानी था उसमें, कीचड़ पानी, उससे होते हुए सर पे बैग रखते हुए, मतलब ये सारे एक्सपीरियंस दे दिए इसने मुझे, समझ आ रहा है? तो यही सब एक्सपीरियंस आपको भी मिलेंगे, थोड़ा सा सब्र रखें, ठीक है। सितंबर अक्टूबर तक आपका ट्रांसफर लिस्ट आ जाएगा, क्योंकि 2021 का पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। धन्यवाद।